तो भाई लोग क्या हाल चाल। तो आज अपने लोग रिव्यू करने वाले हैं Lenovo IdeaPad Gaming 3 का, जो कि i5 11 जेन और RTX 3050 के साथ में आता है। अब ये लैपटॉप मेरे दोस्त ने लिया है, तो सबसे पहले thanks to him for providing all the necessary details to make this video. और सारी बातें आज इस लैपटॉप के बारे में कर डालेंगे, इसकी परफॉर्मेंस से लेकर इसके गेम टेस्ट तक, और एंड में बताऊंगा अभी कि ये लैपटॉप किस टाइप के यूज़र के लिए बना है, यानी किन किन को ये लेना चाहिए। तो वीडियो को देखना एकदम एंड तक, पसंद आती है तो बिल्कुल लाइक मार देना। एम करते हैं 30 लाइक्स का। ऐसा बढ़िया बढ़िया कंटेंट और देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब मारो, और बिना किसी टाइम वेस्ट के आज का कार्यक्रम शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं लैपटॉप की स्पेसिफिकेशन से। तो ये लैपटॉप आता है i5 11 gen i5 11300H के साथ, जो कि एक 4 कोर और 8 थ्रेड वाला प्रोसेसर है। और ग्राफिक कार्ड की बात करें तो RTX का 3050 चार जी बी वी रैम वाला, और इसकी जो टी जी पी है वो है 90 वाट की, तो ये अच्छी बात है। अब 4 कोर वाला प्रोसेसर है, कैसी परफॉर्मेंस देगा मन में डाउट होगा। उस परफॉर्मेंस की बात अपने आगे परफॉर्मेंस के सेक्शन में करने वाले हैं कि ये प्रोसेसर कैसा है, पूरी परफॉर्मेंस आपको आगे देखने को मिल जाएगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अब इसके अंदर रैम हमको मिलती है आठ जी बी की D D R four thirty two hundred mega hertz वाली, और ये इस रैम को आप एक्सपैंड कर सकते हो सिक्सटीन जी बी तक। वेबसाइट पर सिक्सटीन जी बी मेंशन है, मेरे हिसाब से तो थर्टी टू जी बी तक भी हो जाएगी। और हाँ, आपको रिकमेंड करूँगा कि आप इसका सिक्सटीन जी बी रैम वाला ही वेरिएंट लेना, क्योंकि आठ जी बी रैम में आपको रैम बाउंडेशन की वजह से परफॉर्मेंस में काफ़ी सारे इशू देखने को मिल सकते हैं, जो कि अपने आगे बात करेंगे। और इसके अंदर आपको एक पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी देखने को मिल जाती है जेन थ्री वाली, और एक्स्ट्रा एस एस डी का स्लॉट देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो ये तो हो गई ओवरऑल स्पेसिफिकेशंस। अब कैसी परफॉर्मेंस आपको मिलने वाली है वो अपने आगे बात करेंगे ही करेंगे। बात कर लेते हैं इस लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो ये जो लैपटॉप है ये पूरा का पूरा प्लास्टिक से बना हुआ है। अब प्लास्टिक का बना है तो इसका मतलब ये नहीं है कि लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी ख़राब है। वेबसाइट पे मेंशन्ड है कि ये मिलिट्री ग्रेड टफनेस के साथ आता है, लेकिन ऐसा मैं नहीं कहूँगा कि वेबसाइट पे झूठ है। अब ये भी नहीं कहूँगा कि सच है, बीच की बात रखते हैं। ठीक है, अब ये जो लैपटॉप का बिल्ड है ये बहुत ख़राब भी नहीं है और बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं है। इस लैपटॉप का बिल्ड बिल्कुल वैसा है जैसा एक साठ से पैंसठ हज़ार रुपये वाला लैपटॉप होता है। लैपटॉप का बिल्ड ठीक ठाक है, आपको बिल्ड से रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं आने वाला है। नॉर्मल फ्लेक्स है जो हर लैपटॉप में आपको देखने को मिलता है इस बजट के। और हाँ, अगर आप लैपटॉप को टच वगैरह करोगे, यूज़ वगैरह करोगे तो येस, आपको लैपटॉप बेकार फील नहीं होगा, आपको काफ़ी अच्छा फील होगा, अच्छी प्रीमियम फील देगा। तो हाँ, बिल्ड क्वालिटी के मामले में ये लैपटॉप डिसेंट है, साठ पैंसठ हज़ार वाली ही बिल्ड क्वालिटी इसके अंदर आपको देखने को मिलेगी।
बात करते हैं इस लैपटॉप की डिस्प्ले के बारे में। तो इस लैपटॉप की डिस्प्ले काफ़ी बेसिक डिस्प्ले है, वहीं हमारी टेन एटी पी वाले डिस्प्ले है, 45% एन टी एस सी के साथ आती है और 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है और 250 निट्स की ब्राइटनेस। अब इस लैपटॉप की एक मतलब कमी की बात कर लेता हूँ। अब कुछ लोगों को ये कमी लगेगी और कुछ लोगों को इससे फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब इस लैपटॉप में एक प्रॉब्लम मेरे दोस्त को फेस हुई, वो थी वो इसका जो रिफ्रेश रेट था वो 60 हर्ट्ज़ पे शिफ्ट नहीं हो रहा था। वहाँ पे उसको सिर्फ एक ही रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिल रहा था जो कि था 120 हर्ट्ज़। अब ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है, किसी को ये दिक्कत लगेगी किसी को नहीं लगेगी, वही बात हो गई जैसी जिसकी सोच, ठीक है। तो डिस्प्ले इसकी काफ़ी नॉर्मल सी है, 120 हर्ट्ज़ का पैनल है, तो यस आपको एफ पी एस गेम्स खेलने में काफ़ी अच्छा स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलने वाला है। बात करते हैं इस लैपटॉप के बैटरी बैकअप की, तो इस लैपटॉप के अंदर हमको 45 वाट आवर की बैटरी देखने को मिल जाती है और कंपनी तो क्लेम करती है कि ये आपको 6 घंटे का बैटरी बैकअप देगी, लेकिन ऐसा होता नहीं है। कोई भी गेमिंग लैपटॉप 6 घंटे का बैटरी बैकअप दे जाए तो वो काहे का गेमिंग लैपटॉप, ये तो बेइज्जती है गेमिंग लैपटॉप की। हाँ, तो ये जो लैपटॉप है इससे आप कितना बैटरी बैकअप एक्सपेक्ट कर सकते हो, तो इस लैपटॉप से आप 2 से 2.5 घंटे का बैटरी बैकअप एक्सपेक्ट करते हो नॉर्मल यूजेज पे। और हाँ, जैसे कि मैंने आपको बताया कि 120 हर्ट्ज़ पे ये शिफ्ट, अ, 120 हर्ट्ज़ से ये 60 हर्ट्ज़ पे नहीं आ रहा था, तो अगर 60 हर्ट्ज़ पे आ जाता तो आप 3 घंटे तक का भी बैटरी बैकअप एक्सपेक्ट कर सकते थे, लेकिन इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट आप मत करना, ठीक है। तो ये तो हो गई बैटरी की बातें। बात कर लेते हैं इसकी छेदों की, कौन-कौन से आपको छेद इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। डेटा, तो इसके अंदर हमको जो छेद देखने को मिल जाते हैं, लेफ्ट साइड में आपको पावर इनपुट का पोर्ट देखने को मिल जाता है, एक एथरनेट पोर्ट देखने को मिल जाता है, आपको एच डी एम आई का पोर्ट देखने को मिल जाता है और एक U S B type C three point two gen one का पोर्ट देखने को मिल जाता है। बात करें लेफ्ट, अ, राइट साइड के पोर्ट्स की, तो राइट साइड में आपको दो U S B three point two gen one का पोर्ट देखने को मिल जाता है, एक हेडफोन जैक देखने को मिल जाता है और लाइट इंडिकेटर्स देखने को मिल जाते हैं। तो पोर्ट्स की बात करूं तो येस, एक U S B type A port extra दे सकते थे जो कि बाकी लैपटॉप्स देते हैं। इसमें आपको बस एक वो कमी पड़ जाएगी, बाकी पोर्ट्स जो हैं वो सफिशिएंट पोर्ट प्रोवाइड किए गए हैं। तो अब पोर्ट्स भी बंदा तो बंदा डिपेंड करता है किसको कितने चाहिए। अब नॉर्मल यूज़र हो तो आपने एक कीबोर्ड लगाया, एक माउस लगाया, सिट्टी पिट्टी लो कहानी ख़त्म हो गई, अब और पोर्ट्स नहीं है। तो हाँ, आपको आगे ज़रूरत पड़ सकती है एक यूएसबी हब की, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी नॉर्मल बातचीत। अब बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस की, जिसके लिए आप लोग वेट कर रहे हो, मैं जानता हूँ। तो हाँ, इसका जो प्रोसेसर है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो प्रोसेसर है i5 11300H, एक 4 कोर और 8 थ्रेड वाला प्रोसेसर है। तो आपको लग रहा होगा कि भाई कम परफॉर्मेंस मिल रही होगी, तो चलो बात कर लेते हैं इसकी। सबसे पहले बेंचमार्क की बात कर रहे हैं, तो इसमें जो हमने बेंचमार्क किया था वो किया था सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री का, और स्कोर्स मेरे हाथ में है। तो जो सिंगल कोर स्कोर निकल के आया था वो आया था 1397 का, और मल्टी कोर निकल के आया था 6301 का। अब जो स्कोर्स हैं वो इस प्रोसेसर के हिसाब से काफ़ी अच्छे हैं। अब बात करते हैं कि ये स्कोर्स क्या दर्शाते हैं। सिंगल कोर जो परफॉर्मेंस होती है वो ज़्यादातर गेमिंग में यूज़ होती है, और जो मल्टी कोर परफॉर्मेंस होती है वो like C P U intensive task जैसे कि video editing, productivity, graphic designing, इन सब में यूज़ होती है। अब आगे बताऊंगा कि ये लैपटॉप किन यूज़र्स के लिए बना हुआ है। तो ये तो हो गई परफॉर्मेंस की बातें। अब आप इस लैपटॉप में क्या-क्या कर सकते हो, तो बेसिक यूजेज के सारे काम आपके इसमें आसानी से हो जाएंगे, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। बाकी कोडिंग शोडिंग करनी है, स्कूल वगैरह या फिर अपनी पढ़ाई वढ़ाई के लिए लेना है, स्टडी मटेरियल रखना है, सब रख सकते हो। और क्या कहते हैं, आपको इसके अंदर फ़ोटोशॉप चलाना है वो भी चल जाएगा आपका। आपको वीडियो एडिटिंग करनी है तो येस, आप टेन एटी पी लेवल की अच्छी वाली वीडियो एडिटिंग कर सकते हो। बस सजेस्ट करूँगा कि सोलह जी बी रैम करवा लेना, आपको काफ़ी ज़्यादा स्मूथनेस देखने को मिल जाएगी। अब आप फोर के पे जाओगे तो फोर के बहुत बेसिक, यानी कि बहुत बेसिक ही कर सकते हो। बहुत बेसिक से ऊपर की उम्मीद मत रख लेना फोर के में। टाइमलाइन इतना लैग करेगी, इतना लैग करेगी कि झेल नहीं पाओगे। और ऐसे कुछ नॉर्मल यूजेज वाले काम आप इसमें कर सकते हो। बाकी मैंने आपको बता दिया वीडियो एडिटिंग वगैरह वगैरह, ये सब इसमें हो जाएगा। बाकी आप बहुत हाई लेवल प्रोडक्टिविटी करना चाहते हो तो वो देखो इसमें नहीं हो सकती है, ठीक है। अब बात करते हैं इसके गेमिंग टेस्ट की। तो इसके अंदर हमको आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी मिलता है, चार जी बी ग्राफिक कार्ड है, नाइन्टी फाइव वॉट की टी जी पी देता है। अब सिंगल कोर परफॉर्मेंस इसकी काफ़ी अच्छी निकल के आई है और गेमिंग में सिंगल कोर ही यूज़ होती है। तो पहले नज़र डाल लेते हैं गेम टेस्ट पे। तो इसमें हम, इसके अंदर हमने चार गेम टेस्ट किए थे। सबसे पहले हमने टेस्ट किया जी टी ए फाइव। सेटिंग्स थी मैक्स आउट, जितनी मैक्स जा सकती थी उतनी ले गए, और हमको average F P S sixty to sixty five F P S देखने को मिल रहे थे। और जो मैक्सिमम हमारे टेम्परेचर्स गए थे वो थे सेवेंटी एट डिग्री। और उसके बाद हमने टेस्ट किया इसमें एल्डन रिंग्स हाई प्रीसेट पे, और हमको average F P S forty five to forty six देखने को मिल रहा था। और हमारा इसमें जो हाईएस्ट टेम्परेचर गया था वो था सेवेंटी सेवन डिग्रीज। बाकी इसके बाद हमने टेस्ट किया आर डी आर टू, और जो प्रीसेट था वो था बैलेंस प्रीसेट। इसके अंदर अल्ट्रा, मीडियम, लो सारा कॉम्बिनेशन होता है, और इसके अंदर हमको average forty three to forty four F P S देखने को मिल रहे थे। और इसके अंदर भी जो हमारे हाईएस्ट टेम्परेचर्स गए वो सेवेंटी सेवन डिग्रीज गए। उसके बाद हमने वैलोरेंट टेस्ट किया, और वैलोरेंट को हमने हाई प्रीसेट पे टेस्ट किया। एवरेज एफ पी एस हमको नब्बे से सौ का देखने को मिल रहा था, और इसके अंदर हाईएस्ट टेम्परेचर गया सिक्सटी नाइन डिग्रीज का। तो अब ये तो हमने चार गेम टेस्ट किए। अब एफ पी एस से आपको थोड़ा थोड़ा डाउट हो रहा होगा कि यार कम एफ पी एस देखने को मिल रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है। मैंने जैसा कि आपको स्टार्टिंग में कहा था कि सोलह जी बी रैम करवा लेना या फिर सोलह जी बी रैम वाला लेना, तो ये उसी की वजह से हो रहा है। जो सिंगल चैनल में रैम चल रही है और गेम रैम लिमिट की वजह से उतनी परफॉर्मेंस नहीं ला के दे रहा है जितनी उसको देनी चाहिए। जी पी यू रैम की वजह से थोड़ा सा कम परफॉर्म कर रहा है। जीपीयू का बोल रहे हो, रैम की दिक्कत बोल लो, मतलब मेन दिक्कत तो ये रैम की है। अगर आप एक्स्ट्रा एक आठ जी बी की रैम लगा लोगे तो आपको एक काफ़ी अच्छा एफ पी एस बूस्ट देखने को मिल जाएगा और स्टेबल एफ पी एस देखने को मिलेगी। Same goes with normal performance, आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी जब आप सोलह जी बी की रैम इसमें करवा लोगे। बाकी बात कर लेते हैं लैपटॉप के थर्मल्स की। तो जो थर्मल्स हैं वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे थे गेम टेस्ट में, 80 डिग्री से ऊपर टेम्परेचर्स तो गए नहीं, लेकिन दिक्कत ये है कि अभी जो टाइम चल रहा है वो सर्दियों का टाइम चल रहा है, तो सर्दियों में थर्मल्स को ऐसे जज तो किया नहीं जा सकता है। बट जैसे टेम्परेचर्स हमको गेम टेस्ट पे देखने को मिले तो गर्मियों में अगर मैं आपको एक अंदाज़ा दे दूँ तो 90 85 डिग्रीज तक ही आपको देखने को मिलेगा। बाकी अगर आप इसको बेड वेड पे यूज़ करोगे तो, तो, तो फिर भूल जाओ थर्मल्स की परफॉर्मेंस। तो हाँ, इसके थर्मल्स भी डिसेंट हैं। तो ये तो हो गई सारी बातचीत। बात कर लेते हैं मेन कंक्लूजन की कि किन लोगों को ये लैपटॉप लेना चाहिए और ये कितने का है। ठीक है, तो मेरे दोस्त ने तो इसको साठ हज़ार रुपये का लिया था ऑफलाइन स्टोर से। बाकी अमेज़न पे इसका प्राइस आपको sixty three sixty four thousand का मिल जाएगा और सोलह जी बी रैम वाला सिक्सटी फाइव थाउजेंड का भी कभी कभी देखने को मिल जाता है। तो अब ये जो लैपटॉप है ना, ये एक चार कोर आठ थ्रेड वाले प्रोसेसर के साथ आता है। तो अगर आपको ऐसा कोई लैपटॉप लेना है पैंसठ हज़ार साठ हज़ार में कि जिसमें आपको गेमिंग करनी हो, बेसिकली आपको गेमिंग करनी हो, स्टोरी मोड्स गेम ज़्यादा खेलने हो, RTX 3050 की नीड है, तो आप इस लैपटॉप की तरफ जा सकते हो। बाकी आपको ऐसे काम करने हैं जिसमें हाई प्रोसेसिंग पावर लग रही है, हाई प्रोडक्टिविटी टास्क करने हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा एक ऐसे लैपटॉप लो जिसमें आपको कम से कम छः कोर बारह थ्रेड देखने को मिले। बाकी आपको वही बेसिक परफॉर्मेंस चाहिए और गेम्स वगैरह ज़्यादा खेलने हैं, RTX 3050 की नीड है, तो आप इस लैपटॉप को बिल्कुल ले सकते हो। उस हिसाब से ये लैपटॉप काफ़ी बढ़िया लैपटॉप है, इसमें आपको कोई कमी देखने को नहीं मिलने वाली है। बाकी बस यही था आज की वीडियो में। कोई भी डाउट वगैरह हो इस लैपटॉप से रिगार्डिंग, कोई लैपटॉप से भी रिगार्डिंग, तो Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आओ दोस्ती आगे बढ़ाओ वाला सीन है। बाकी यही था आज की वीडियो में, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।